जैसा कि हम लोग पढ़ रहे हैं insight theory of learning या सीखने का सूझ का सिद्धांत, बट हम इसकी स्टडी क्यों कर रहे हैं, इसका क्या उपयोग है शिक्षण में या क्लासरूम में या एक टीचर के के लिए। देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि जो सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत है बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक अध्यापक, एक टीचर को बच्चों को बहुत सारे कार्य सिखाने होते हैं, तो उसमें कैसे वो बच्चों को ये बता सकता है, कैसे ये जो बच्चों के अंदर की मानसिक शक्ति है उसको किस तरह से उभारना है, उसको किस तरह से बाहर लाना है। बस मैं सिंपल शब्दों में कहूँ तो यह है कि बच्चे किस तरह से खुद अंडरस्टैंड करें। मतलब एक मैं टीचर जो होता है वो अच्छा पढ़ाना तो उसका एक गुण होता ही है, लेकिन बच्चों को किस तरह से खुद प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है, एक एक इंटरनली किस तरह से अपनी मेंटल स्ट्रेंथ को जगाना है, कैसे उसको यूज़ करना है प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, ये सूझ का सिद्धांत यहाँ पर बहुत उपयोगी होता है। जैसे क्या है कि इसका उपयोग हम बच्चों को कुछ क्रिएटिव वर्क करवाने के लिए करवा सकते हैं। देखिए, क्रिएटिव वर्क के लिए क्या ज़रूरी है? कल्पना की ज़रूरी है, कल्पना के यानी इमेजिनेशन करना पड़ता है, कुछ चिंतन या आपको कुछ थिंकिंग करनी पड़ती है, ठीक है। इसके अलावा हम इसका उपयोग विज्ञान या साइंस में नए नए एक्सपेरिमेंट्स करने में, गणित के बहुत सारे जो सम्स हैं उनको सॉल्व करने में, या कुछ साहित्यिक यानी कुछ अगर आप अगर साहित्यिक यानी कुछ आप रचनात्मक लिख रहे हैं, संगीत, कला, मतलब आप ये सोचिए कि किसी भी रचनात्मक, देखिए एवरी सब्जेक्ट, हर सब्जेक्ट में कुछ ना कुछ आप इमेजिनरी होता है। आप ये नहीं कह सकते कि लैंग्वेज में कुछ इमेजिनेशन नहीं होता, मैथमेटिक्स में भी आप इमेजिनेशन का यूज़ करते हो, साइंस में भी आप इमेजिनेशन का यूज़ करते हो, खेल कूद हो गया या कोई भी अदर सब्जेक्ट हो गया, उसमें बच्चों को आप इमेजिन मतलब उनके इमेजिनेशन के उपयोग के थ्रू आप किसी भी काम को बहुत आसानी से और नए नए तरीकों से करवा सकते हैं। तो देखिए इसमें क्या है, ये जो सिद्धांत है ये इस बात पे फोकस करता है कि बालक स्वयं खोज करे, है ना, स्वयं खोज करके नया ज्ञान अर्जित करे। यानी ऐसा नहीं है कि जो बच्चों को पढ़ा दिया गया वो वही पढ़े, या इससे क्या होता है कि बच्चे के सामने आपने कोई समस्या रख दी और बच्चा उस समस्या को खुद समझे। अंतर्दृष्टि या अंतर्दृष्टि का क्या मतलब है? इनसाइट, यानी आप अपने मर्जी से, देखिए मान लीजिए क्या, क्या होता है, जैसे छोटे बच्चों के सामने आपने क्या किया, सपोज आपने छोटे बच्चों के सामने कुछ टुकड़े रख दिए, ठीक है, एक पजल के चार पाँच टुकड़े रख दिए, अब आप उसको दूर दूर रख दिया आपने, अब आप उसको बोलिए कि अच्छा बताओ इसको जोड़ के तुम क्या बना सकते हो। तो ये देखिए यहाँ पे सूझ का सिद्धांत कितने अच्छे से यूज हो रहा है। आपने क्या किया कि वो टुकड़े अलग अलग रख दिए, लेकिन बच्चा क्या करेगा, उन टुकड़ों को मानसिक चिंतन से ऑर्गेनाइज करेगा। ऑर्गेनाइज मतलब वही, उसको इकट्ठा करने की या जोड़ने की कोशिश करेगा, ठीक है। और अचानक से जब वो इमेजिनेशन अपनी यूज़ करेगा कि मैं इस टुकड़े को यहाँ रख दूँ, इस टुकड़े को ऊपर रख दूँ, इसको नीचे रख दूँ, तो शायद ये बन जाए, है ना। तो इसी को हम कहते हैं सूझ।
अचानक से सोल्यूशन मिल जाना या बच्चा नई नई खोज कर सकता है। जैसे क्या होता है, जंबल वर्ड्स जो होते हैं वो बहुत अच्छा, जो जंबल वर्ड से हम सेंटेंसेस बनाते हैं, that is very good example. जैसे जंबल वर्ड क्या होते हैं कि आपने किसी, आपने देखा होगा चाहे वो हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो, उसमें क्या होता है बच्चों को जो सेंटेंस होते हैं उसके जो शब्द होते हैं वो आगे पीछे लिख दिए जाते हैं। अब बच्चे को क्या करना होता है, बच्चे को अपनी मानसिक शक्ति से उन शब्दों को क्या करना होता है, मन ही मन वो उनको इधर उधर आगे पीछे करके देखता है और फिर वो अचानक से उसके मन में एक सेंटेंस बन जाता है कि अच्छा ये तो ये चीज़ लिखी हुई है, है ना। तो इसीलिए किसी भी चीज़ में, किसी भी चीज़ में, चाहे वो साइंस है चाहे वो मैथ्स है, इधर कोई भी सब्जेक्ट है ना, उसमें आप सूझ का सिद्धांत, और आप खुद ही सोचिए कि ये सूझ का सिद्धांत कितना उपयोगी है कि अगर इसने इसका इस्तेमाल बच्चों ने खुद करना सीख लिया तो वो कितने इंडिपेंडेंट हो जाएँगे और हर नई परिस्थिति में वो प्रॉब्लम सॉल्व करना सॉल्व करना सीख जाएँगे। इसमें एक चीज़ ज़रूर हेल्पफुल होती है कि अगर बच्चा ये भी सोच सकता है, पास्ट एक्सपीरियंस का बहुत इसमें यूज़ होता है कि मान लो मिलती जुलती, देखिए सपोज आपने कोई नई चीज़ सॉल्व करी, अचानक से एकदम नया सॉल्यूशन आपको मिला, लेकिन वो नया सॉल्यूशन आगे कहीं पर इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर मिलती जुलती समस्या बच्चों के सामने दोबारा आएगी तो बच्चों को जो पहले बच्चों ने सीखा था उसको वो यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो सूझ का सिद्धांत किसी नई समस्या, एकदम नई समस्या को सॉल्व करने में भी उपयोगी है और किसी ऐसी नई समस्या जो थोड़ी सी किसी पास्ट आपके एक्सपीरियंस से मिलती जुलती है उससे भी सॉल्व करने में इसको बहुत यूज़फुल है। तो इसीलिए एक टीचर को हमेशा ये प्रयास करना चाहिए कि वो बच्चों को ये सिखाए कि वो स्वयं ही परिस्थिति को तोड़ मोड़ कर या उनके टुकड़ों को, हिस्सों को जोड़कर अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना खुद सीखें। Thank you so much.